होशंग बाद की बेटियों ने इस समय प्रदेश में हो रही देश में नर्दा अंचल के नाम से रोशन किया हुआ इन तीन बेटियों ने खेल जगत में पदक जीत कर नाम रोशन किया है तो वहीं एक बेटी में इसेज साउथ अफरीका बनी है और अब एक बेटी ने होशंगाबाद शहर का नाम फिल्मी जगत में रोशन करने की ठाली है होशंगाबाद में दवा विक्रेता की पुत्री वेशाली गुपता नर्दा अंचल छेतर में पैदा हुई है और अब अपने भविश्य में अपने शेतर का नाम उचा करना चाहती है आपको बता दे के इसके अलावा वेशाली ने सी आईडी क्राइम पैट्रोल सही 18 टीवी सीरियलों में भी अपने अविने का जोहर दिखा चुकी है और इसके अलावा वे कई शॉर्ट फिल्मों में और विध्यापन में भी नजर आ चुकी जब इस दोरा अनवा मौझूद संभादाता ने उनसे बात की तो उन्हों ने बताया के 29 फरवरी को होने वाले फाइनल कास्मो पॉलिटिकल मिसेज इंडिया 2019 में भी वे रेंप पर जल्वे विखेरेंगी हुशंगा असे मुंबई के सफर के बारे में बताईए आपका कैसा अनुभाव रहा है आस बहुत ही अच्छा अनुभाव रहा है ऊशंगाबाद से मुंबई का मतलब ओ सिंपल सफर ही रहा है उसके बाद मुंबई में जाने के बाद इसंड़्स्ट्री में एंट्री करने के बाद सफर और कारवा शुरू हुआ उससे पालब आप मैं हुशंगाबाद में ती त करना पड़ा है दिक्कत ही नहीं जैसे के मेरी basic knowledge acting से नहीं है मैंने उसमें कोई कोर्स नहीं किया तो वही थोड़ा सा आप challenges रहते हैं आपको कैसे emotions को randomly shot by shot अगर आपको change करना है आपकी facial expressions तो आप कैसे उस पर work out करोगे तो वह आप YouTube के जरी जरी डिजिटल मीडिया के जरी आप सीख सकते हो या फिर जितना आप camera face करते हो जितने आप auditions देखते हो तो आपको केसर कस्तूरी नाम का सीरिल स्टार्ट होगा नवंबर मिड या नवंबर एंड से उसमें में रुकमी का एक मेरा character है मैं उसके लिए ही अभी वेट करे हो और आम जिस लुकिंपवर्ट तो दा सेकेंडली एक कॉस्मोपोलिटिकल मिस्स इंडिय तोडी 19 हो रहा है फैब में उसमें मैं फाइनलिस्ट हूँ तो इस अधर तू प्रोजेक्ट जिसके लिए मैं आगे वेट कर रहे हो देख रहे हो इसमें फिल्म अगर आप के वर तो आम मैंने एक आर्ट मूवी किया था हमारी दास्ता जो आर्ट मूवी फिल्म पेस्टिवल के लिए नॉमिनेट हुई थी एक शॉर्ट मूवी की थी सच्ची लगन ये दोनों कॉल्सक्ट बेस है वो रियालिटी इंडूस्ट्री के रियालिटी दिखाई थी क्योंकि आर्ट मूवी रियल बेस होती है सच्ची लगन एक टीचर किस तरह से गाउं के बच्चे को पढ़ाने के लिए योगदान देती है उस पर भी था वो पुरा आपके मॉडलिंग के छितर में भी आपकी क्या रुची रही है रिखाई इस मॉडलिंग के बेसिकली मादै एक्ट ही बना क्रती थी एक आटर बना है एक्टिंg करते हैं और एंट एसके साथ मॉडलिंग की जो आपटर्ड़री ऊपका मिलंग आप डगो किया है उसी क्लिए शोर्स्टॉपर बनकर मैंने उनका एक कलेक्शन था उसका लॉंच किया था आपकी क्या होबी है होबी इसमें अगर बात करें तो आज की रिट में मुवी देखना बहुत ज़्यादा पसंद गें तो इस पेसिकली जो रियालिटी बेस्ट बनती है बहुत ज़्यादा पसंद गर को सजाना अच्छा लगता है कभी हुशंगाबद वापस पलट कर आओंगी देखे में तो शाधी हुई है तो पलट कर वैसे नहीं आ सकती लेकिन हाँ मैं हुशंगाबद के बच्चों के लिए जो भी बच्ची जिस फील में हूँ या जो जो मै बच्चों को बोपाल जाना ही जाना पड़ता है तो मैं चाहूंगी हुशंगाबद में छोटे स्थर पर अपने होशंगाबाद का माहूल देखा बंबे का देखा तो आप इसके बारे में तोड़ा अंतर बताईए मैं तो हुशंगाबाद से हुँ मां नर्मदा की कृपा से मां नर्मदा की बीटी हूँ नर्मदाल आछल जिसे खहते हैं हम अपने शहर को तो मुझे तो हमेशा इसी पे इसी बेस पे इसी तलगरे पे रहना अच्छा लगता है मेरी अब्रिंगिंग पूरी यहीं से हुई है मैं यह निक होगी कि मुंबई बेकार है वो भी बेकार नहीं है वो सपनों का शहर है आप अपने ड्रीम्स पूरे कर सकते हैं लेकिन आना हमें वापस अपनी नीज पर ही चाहिए यह मेरी हमेशा सजिशन्स रहेंगे आपकी बेटी बेशाली आज सपलता के सिकर पर है तो आपको कैसा लगता और उसके बारे में थोड़ा सा बताईए आसा बेशाली का देख के वीरियो को बहुत अच्छा लगता है और वेशाली क्या है कि बजपन से uğुँं है और बाद भी भूत करती थी वेशाली और फिर इसको क्या है मॉडलिंग और यह एक्टिंग का शोग सुरूं से रहा है और पिर दब इसकी शादी हुई यë बांबे में पहुंची शादी इसकी बांबे मैं हुई तो फिर अब इसको हुआ बसके लिए मतलब चांस मेह रहा एक्टिंग लिए फिर यकर करने और घर के काम लिए मैं इन्टरसेइव रखती है रखती है खाना गेरा सब बना लेती है वह तेजी से काम करती है और इसको डेकोरेशन मगेरा का बहुत से करने का घर को अगर आपको कभी कोई चांस मिले फिल्म इंडस्टीज में इनकी मा वनने का तो आपके जाएंगे क्या पूरी कोशिर करूंगी जाने की और मतलब पूरी कोशिर करूंगी कि मैं उसके साथ उसका मात्या रोल कर सब्सक्राइब कभी इच्छा होती है अब क्या है अब इच्छा तो नहीं हुई है लेकिन चांस मिलेगा तो जाओंगी जरूर जैसे कभी मोका मिलता है उसके साथ काम करने का मात्या रोल का होशंगाबाद से एथीशा शिकांद शर्मा की रिपोर्ट